दिल्ली के मीडिया गलियारों में एक राजनीतिक बहस हो रही थी। बहस बिहार के इर्द गिर्द थी और तभी एक नेता का जिक्र आया। किसी ने कहा बाहुबली है, किसी ने कहा दबंग है, किसी ने कहा नहीं वो अपनी रॉबिन हुड वाली छवि बनाना चाहते हैं बिहार के कुछ पुराने कथित नेताओं की तर्ज पर। कहा गया कि ये नेता कफ सिरप भी बांटता है और दूसरे संसाधन भी। तो हमारी दिलचस्पी बढ़ी, फिर नेता के नाम की दरियाफ्त हुई और हम नाम तलाशते तलाशते पहुंच गए Begusarai ज़िले में। यहाँ की मटिहानी सीट से JDU के उम्मीदवार नरेंद्र कुमार सिंह उर्फ Bogo Singh.
बहुत बहुत दिल की गहराई से इस धरती के लाल राष्ट्रकवि दिनकर जी की धरती, विकास के प्रणेता बिहार केसरी की कर्मभूमि की धरती पर आपका स्वागत करते हैं।
आपने श्री बाबू का जिक्र किया, पर यहाँ के कई आपके आलोचक कहते हैं कि Bogo Singh श्री कृष्ण सिंह की परंपरा के नेता नहीं हैं, कामदेव सिंह की परंपरा के व्यक्ति हैं।
बहुत अच्छी बात है। लोकतंत्र का सत्ता और विपक्ष श्रृंगार होते हैं। मैं निगेटिव बातों की तरफ नहीं जाता हूँ। माँ दुर्गा का बेटा हूँ, इस मिट्टी का बेटा हूँ। मैं श्री बाबू के आदर्श को जीवन में उतारने का एक प्रयास कर रहा हूँ। मैं श्री बाबू नहीं हो सकता, लेकिन उनके आदर्श को जीवन में उतारने का हक मुझे है और मुझे पूर्ण विश्वास है जो मैं उनके आदर्श पर चलने का प्रयास कर रहा हूँ।
श्री बाबू तो कांग्रेस में थे, आप निर्दलीय, उससे पहले कॉमरेड और फिर अब JDU. क्या है Bogo Singh की कहानी, कहाँ से शुरू होती है?
तो हमारी हिस्ट्री आप जानते हैं।
नहीं, हम जानना चाहते हैं हमारे जी।
नहीं, आप जानते हैं, आप जानते हैं, क्योंकि आपके टोन से मुझे ये अनुभव हुआ कि आप मेरा हिस्ट्री जानते हैं। मैं वामपंथ के गोद में पैदा लिया
अच्छा।
और इलाका में आप पूछेंगे तो मेरे पिताजी चाचा वामपंथ में दधीची के रूप में थे। मेरे खून में न जाति न धर्म, सिर्फ सेवा का <clears throat> संस्कार मिला। All India Student Federation student life class eight से हम राजनीति शुरू किए। सूरजदा हमारे गार्जियन, देवकी चा हमारे गार्जियन, कॉमरेड चंद्रशेखर हमारे गार्जियन, उनके पैर को भी मैंने दबाया है।
अच्छा, आप कॉमरेड चंद्रशेखर सिंह से मिले हैं?
उनके पैर को दबाया है, उनके पत्तल पर मैंने चावल परसा है, पत्तल उठाया है और ये बेटा उनसे बहस भी करता था, बाल्यकाल से ही बहस करते थे, रुचि थी और पिता से बहस न करूं तो किससे करूं। वहां से यात्रा शुरू हुई। 86 में मैं व्यवसाय की दुनिया में चला गया। उस समय रामो कामो बामो की सरकार थी।
हम्म, नवासी में बनी,
रामो बामो कामो उस समय कांग्रेस की सरकार थी ना। हम गए, आतंक का माहौल था जी, और शायद हम समझते हैं बिहार में भी होंगे।
यहाँ Begusarai में। हम्म।
आतंक का माहौल था।
किसका आतंक था Begusarai में?
रामो बामो कामो, उनके जो चट्टे बट्टे थे,
हम्म।
उनके छत्र छाया में जो पलते थे, उनका आतंक था चारों तरफ।
हम्म।
मैं व्यवसाय की दुनिया में था भैया, हमको पता नहीं था जो हर मानव का सारा होता है। क्योंकि माँ के आंचल से कोई बच्चा पूर्ण पैदा नहीं लेता, माँ के आंचल से बच्चा इंसान पैदा लेता है। सिस्टम उस बच्चे को हैवान बना देता है, उस बच्चे को अपराधी बना देता है, और उस सिस्टम को चलाने वाला राजनेता जिसके खून में मानवीय संस्कार नहीं, भारतीय संस्कार नहीं, वेद का ज्ञान नहीं, बोली और करनी में आकाश और पाताल का फासला, जिस कारण आज ये देश भुगत रहा है। और मुझे लगा जो मेरा हत्या हो जाएगा, मैं गंदे लोगों से संगत कर लिया। मैं अपने कमी को बोलता हूं, उनको टैक्स देना शुरू कर दिया।
अपराधियों को ले भी।
जी एकदम मेरे दुकान लूट लिए गए। उस समय हमारे राजवर्धन शर्मा एसपी हुआ करते थे। मैं अपनी यात्रा टैक्स दे के शुरू कर दिया। उस क्रम में मेरे दामन पर दाग भी लगे। जब किसी अपराधी को हम टैक्स देंगे तो उनको बचाने के लिए भी हमको थाना में दलाली करना पड़ता था। तो मैं यात्रा शुरू कर दिया, दामन पर दाग लग गए। मेरे खानदान में 107 किसी को नहीं लगा। 94 मैं जेल भी गया। लगभग 6-7 महीना जेल में हम रहे।
किस अपराध के चलते या किन आरोपों के चलते?
आरोप मेरे ऊपर लगे, आरोप लगे, 302 का लगा, 307 का लगा, अटेम्प्ट टू मर्डर, मर्डर करने का प्रयास।
जी। हम्म। हम्म।
मेरे दामन पर बलात्कार का केस नहीं, लूट का केस नहीं, रोड रॉबरी का केस नहीं, ऐसा केस नहीं, क्योंकि इस खून में संस्कार का खून है, संस्कार का खून। मैं गया, बहुत चिंतन किया, मनन किया जी मेरे बाप 107 ने, मैं तो उस घर में अभागा बच्चा पैदा ले लिया। मैं बैक आया, गौ को खून को सौगंध खर के खा के पुनः राजनीति में एंट्री लेने का प्रयास किया।
पैक्स का चुनाव लड़े संतानवे में, मतदाता ने अपार सम्मान दिया, पैक्स का अध्यक्ष हो गए, दो साल के लिए हुए थे। फिर निन्यानवे में चुनाव आया, कहा अब हमको माफ कर दिया, क्योंकि निन्यानवे में हमारी भूख लग गई विधानसभा चुनाव लड़ने की, तो हमको पता चलने लगा लोग की ख्वाहिश थी कि बोगो आपे, खुशबू और बदबू छुपता नहीं। मैं कहा हमको माफ कर, कहा गार्जियन लोग कहे जो नहीं आप नहीं लड़ेंगे तो चुनाव, आप निर्विरोध हो जाए। मैंने एक्सेप्ट कर लिया। मैं भारतीय जनता पार्टी की राजनीति में एंट्री ले लिया। उस समय हमारे जो दधीची थे वामपंथ का, उस सबको माँ गंगा बुला ली, और जो लफ्फू वामपंथ रहा, लुटेरा वामपंथ रहा, चरित्रहीन वामपंथ रहा, जिस कारण सूरजदा के मान सम्मान, चंद्रशेखर बाबू के मान सम्मान को धोने का कार्य किया। बहुत चोट लगता है, दुख होता है। हम भारतीय जनता पार्टी की राजनीति में आरएसएस के माध्यम से गए। आरएसएस ने मुझे संस्कार और बेहतर किया।
आपके विरोधी कहते हैं Bogo Singh जी कि ये जो अपनी कहानी बताते हैं कि मैं पैक्स में हुआ, ये हुआ, वो हुआ, लोगों का दबाव, उन्होंने कहा लोगों के दबाव से ज़्यादा उनके सीवी में जो 302 और 307 के मुकदमे थे, उसके ज़रिए उन्होंने अपना रसूख बनाया।
हाँ जी, नहीं <clears throat> उनका नजरिया है ना। <clears throat> मैं ईमान से कहता हूँ, आज तक माँ दुर्गा की सौगंध किसी का हत्या बोगो नहीं किया, किसी का, ईमान से कहता हूँ।
तो फिर ये मुकदमे इतने क्यों लद गए?
क्यों नहीं लगेंगे? गैंगवार में मुकदमे नहीं होंगे। हम एक गैंग, गैंग को पेमेंट दे रहे हैं, दूसरा गैंग अटैक कर रहा है, एक गैंग को बचाने का हम प्रयास कर रहे हैं, तो दूसरा गैंग मुझको चुम्मा लेगा।
हम्म हम्म।
उसी कारण
किसके गैंग थे ये?
ये भी आपको बता दें, अशोक सम्राट जो देश को जोतता था, उन्हीं का घर था, जिला उन्हीं के इशारे पर चलते थे। अब क्या बताऊं
अच्छा, तो उसके बाद आप आरएसएस में चले गए और भाजपा की राजनीति शुरू कर दी, फिर टिकट भी मांगा।
जी। 2000 में टिकट के लिए दिल्ली चले गए।
हम्म। किससे मुलाकात हुई?
ए टू जेड मुझे आदेश दे दिया आदरणीय कैलाश जी,
कैलाशपति मिश्रा जी।
यस, आप चुनाव लड़िए, तैयारी कीजिए।
हम्म।
तब भी कुछ लोगों ने कहा जो दिल्ली तक चलिए ना, बेचैनी थी ना सर, हम दिल्ली चले गए। आदरणीय नीतीश जी आडवाणी जी से मटिहानी सीट मांग लिया धीरज जी के लिए। मैं रोते हुए चलाया, चरित्र हनन नहीं किया, चरित्र को दिल्ली में किसी बाजार में बेचा नहीं। हमारे पास आपके सहयोग से उतना था कि हम कोनो पार्टी के एगो सिंबल किन के चलाते। मैं रोते हुए आया। मतदाता ने कहा बेटा चिंता मत करो, no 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 no, कोई टेंशन नहीं।
नाराजगी नहीं हुई कि Nitish Kumar ने किसी तैयारी हम कर रहे थे किसी और के लिए मांग ली? हम्म।
नाराजगी होती तो किसी पार्टी से हुलुक बुलुक करके टिकट लिखा जाते ना, कोई नाराजगी नहीं।
हम्म।
क्योंकि भारतीय दर्शन को जानता हूँ, भारतीय संस्कार को जानता हूँ, पढ़ा लिखा नहीं हूँ, वेद में कितने पन्ने हैं मालूम नहीं, रामायण में कितने पन्ने मालूम नहीं, लेकिन रामायण में क्या है, वेद में क्या है, माँ दुर्गा मुझे एयर से देने का कार्य करती है।
हम्म। अच्छा,
जी, मूर्खों में पंडित हूँ, पढ़ल में पंडित नहीं हूँ। क्लास वन टू थ्री का कोई स्टूडेंट हमसे सिलेबस की बात करेगा, कहेंगे ओ बाबू मेरे को माफ कर दो। व्यवहारिकता के सवाल पर, मानवीय संवेदना के सवाल पर कोई माय का लाल Begusarai की धरती पर बोगो से नजर मिला के बात नहीं कर सकता।
ये आपका फेवरेट डायलॉग है क्या माई का लाल? क्योंकि आपका एक बड़ा ऑडियो वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें आप कह रहे हैं कि मटिहानी की धरती पर कोई माई का लाल पैदा नहीं हुआ जो Bogo Singh को हरा सके।
फिर आप गलत बोल दिए ना, आपने सवाल ही गलत कर दिया।
हाँ। अच्छा,
आप मुझे ये ऑडियो दिखाएंगे?
नहीं, सोशल, मैंने कहा, मैं सर मेरा सवाल था कि सोशल मीडिया पर लोग लिख रहे हैं कि आपने ऐसा बोला।
नो नो, आप दिखाएंगे? आप देखें, आप लोग तो होशियार न हैं।
हम्म।
अब नया जन नया जनरेशन बेसी सर होशियार है।
मैंने तो इसीलिए पूछ ही लिया कि आप बता दें अपने हिस्से का। हम्म।
एक दिन चला दिया
हम्म।
जो मटिहानी विधानसभा से गुप्तेश्वर पांडे चुनाव लड़ेंगे, न्यूज पर चला जो बक्सर से गुप्तेश्वर पांडे चुनाव लड़ेंगे, बक्सर मिटा के मटिहानी लिख दिया, फेक न्यूज चला दिया।
अच्छा,
अब हमारा कार्यकर्ता मूर्छित हो गया,
मूर्छित क्यों हो गया?
चलो पटना, कल कहीं जाएंगे, कहीं नहीं जाएंगे, बैठल रहो चुपचाप।
हम्म।
फिर दो घंटा के बाद न्यूज आ गई जो फेक न्यूज है। मैं कहता हूं,
ये सब दुनिया जहां की न्यूज लाके मटिहानी और Bogo Singh के साथ जोड़ देते हैं।
मैं कहता हूं सर, माँ का तो बेटा मैं हूं, मैं कहता हूं कोई माँ का लाल मटिहानी की धरती पर पैदा नहीं लिया जो मटिहानी विधानसभा रूपी हिमालय कठोर और शालीन से टकरा सकता है।
हम्म। हम्म।
टकराएगा वही जो दस साल मटिहानी की धरती पर सेवा करेगा, मतदाता के दिल को जीतेगा, जो मैं तेरा बेटा हूं। मतदाता उस पर विश्वास करेगा और बोगो से अधिक लंबी लकीर खींच देगा। उस दिन बोगो ही उसको माला पहना देगा। मैं ये बोलता हूं, मैं ये बोलूं जो कोई माइक लाल हमें नहीं हराएगा, तो ये तो मेरा अहंकार हुआ ना। भारतीय दर्शन ये नहीं कहता है ना, कभी नहीं।
ये कौन लोग हैं, कौन लोग हैं मटिहानी विधानसभा में जो आप इतने रसूखदार व्यक्ति हैं, माननीय विधायक हैं और आपके खिलाफ दुष्प्रचार करते रहते हैं, आपके समर्थकों के शब्दों में कहें तो।
ने दुखित प्राणी है, पीड़ित प्राणी है, चूँकि उनको अच्छा संस्कार नहीं मिला, माता पिता ने उसको संस्कारित नहीं किया, समाज ने संस्कारित नहीं किया, वो बेचारे बेचैन हैं जो मैं सांसद हो जाऊं, मुखिया हो जाऊं, विधायक हो जाऊं। तो मतलब निम्न स्तर का सोच है। मैं कहता हूं कि बेटा बन के मैदान में आ जा, साथ में चलो, साथ साथ राजनीति करेंगे, जनता का दिल जीत लेंगे।
एक बेटा तो आ गया है मैदान में, कामदेव सिंह के बेटे राजकुमार सिंह, क्या है उनकी चुनावी संभावनाएं?
आपको तो पता है, मेरे से क्यों पूछते हैं आप, तो दुनिया को रोशनी दिखाते हैं। कामदेव सिंह को जानते हैं आप ना? आप जानते जरूर हैं।
जी।
Begusarai जिला में पूरे दुनिया ने उनको कहा तस्कर सम्राट कामदेव सिंह। कांग्रेस कामो बामो, कांग्रेस बनाम कम्युनिस्ट।
हम्म।
हजार यूथ की हत्या किया कामदेव सिंह, हजार माँ और बहना मटिहानी प्रखंड में विधवा खड़ी है।
हम्म।
गांजा अफीम की खेती मटिहानी की धरती पर एक एक आंगन में पहुंचा दिया कामदेव सिंह। वैसे पापी का नाम लेते हैं, वैसे पापी का नाम। आप मटिहानी की जनता से पूछो ना, कुछ लोग जो उनके चट्टे बट्टे होंगे, गांजा बेचने वाले, हफीम बेचने वाले, एलएमजी रखने वाले, सैतालीस रखने वाले, वो कहेंगे कामदेव सिंह गरीब के प्रति बड़ा दयावान था। कि नब्बे परसेंट लोग कहेंगे जो एक आतंक थे, वो इंसान नहीं थे, दानव के रूप में इस धरती पर पैदा लिए थे। बच्चा बच्चा कहेगा। उनका बेटा बच्चा है, ज्ञानहीन है, चरित्र निर्माण नहीं कर सका, दुर्भाग्य। मां बदली जाती है क्या? बच्चे की पहचान मां से होती है। बाप को पता नहीं जो बोगो किसका बेटा है, मेरे माता जी को पता है मैं किसका बेटा हूं। यही भारतीय संस्कृति है। मां बदले नहीं जाते कदापि नहीं। और मां की सेवा जन्नत प्राप्ति होती है, स्वर्ग की प्राप्ति। कल तक वो क्या कह रहा था? कांग्रेस हमारी मां है, हाय मां, हाय मां। और टिकट नहीं मिला तब क्या कहा?
क्या कहा आप जानिए। भारतीय डिक्शनरी में सबसे ओछा शब्द जिनके लिए बना है, चाहे वो विशेष परिस्थिति के कारण ही कहीं रह रही हो, तब चला गया मौसी गोदी में। वो मौसी गोदी बना, कहा मौसी हमको जन्म दिया। मौसी जी को गोदी था बाभन भूमिहार पार्टी, रजप्पा पियर का गमछी, वहां भी उलुक बुलुक कर लिया। तो दो घंटा के बाद चला चला गया नानी गोदी में, लजप्पा साईं बौक पार्टी, बेटा दामाद का पार्टी। जो बच्चा आंचल में आ रहा है, अभी सृष्टि में पैर नहीं रखा, उसके लिए भी प्लानिंग हो रही है। उसको लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा और विधान परिषद में कैसे सेट करेंगे। इसके उदाहरण है भैया। रामचंद्र जी चले गए, बेटा आंचल में बैठा था, प्रिंस राज। पचास साल से समस्तीपुर का कार्यकर्ता ने दरी बिछाया, झाड़ू दिया, वो चले गए तेल बेचने, गर्भ से पैदा लिया, लोकसभा चला गया। दुर्भाग्य है इस लोकतंत्र का, इस देश का, जो अभी भी हमारा देश जाति और धर्म से नि-, नहीं निकल पाया, जिस कारण हमारा देश कमजोर है भाई।
आपकी विधायकी की यात्रा का जिक्र शुरू हो 2005 से, उसके पहले का एक जिक्र है जो यहाँ पर आपके जो विरोधी हैं उन्होंने बताया। उन्होंने कहा कि Bogo Singh से पूछिएगा कि ये लक्ष्मी पासवान के मर्डर का क्या प्रसंग है।
हमको लगता है जो ये हत्या 2003 या 4 में हुई थी शायद, उस समय हम जेल में थे।
जी। किन आरोपों के चलते? वही गैंगवार वाले।
हाँ,
हम्म।
तीन बज के तीन बजे हमको बेल मिला और तीन बज के पाँच मिनट पर लक्ष्मी पासवान की हत्या हुई। मैं पटना जेल में था। हम यहाँ रहते तो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के महान नेता, महान नेता Bogo Singh पर एफआईआर करते। Bogo Singh ने बम से लक्ष्मी पासवान को मार दिया।
हम्म।
Bogo Singh ने अपने राइफल से लक्ष्मी पासवान के कलेजा में गोली मार दिया। कम्युनिस्ट पार्टी का इतिहास रहा है, उसके दल से उसकी भावना जो अलग होते हैं उसकी वो हत्या करवाते।
डीप में जब जाएंगे कम्युनिस्ट पार्टी के इतिहास में तो आप पर्दा पर आ जाएगा सब।
क्या आपसे बेहतर कौन जानता होगा, आप तो खुद उस पार्टी में रहे हैं।
मैं जानता हूँ, जानता हूँ।
लेकिन वो भी अपनी शहीदों की सूची दिखाते हैं कि हम लोग भूमिहीनों के लिए लड़ते हुए इतने लोग शहीद हुए।
बाबू, आपने लक्ष्मी पास की अब जानिए, हत्या हो गई,
जी जी। हाँ। हम्म।
मेरे ऊपर साजिश का आरोप गठित किए, क्योंकि हम थे नहीं।
हम्म।
जांच हुए, बहुत स्टैंडर्ड का जांच हुआ, पूरा सिस्टम जांचा।
हम्म।
लालू जी की सरकार थी, रामो बामो कामों की ही सरकार थी, आईजी आए, डीजी के नहीं आए, हम पाक साफ निकले।
हम्म। हम्म। हम्म।
कोर्ट ने भी हमको पाक साफ साबित किया।
हम्म।
लक्ष्मी पासवान की हत्या राजेंद्र राजन ने करवाया, क्योंकि लक्ष्मी पासवान मटिहानी विधानसभा का उभरता नेता था, अंचल मंत्री था,
राजेंद्र राजन यहाँ के लेफ्ट के नेता और दो तीन बार तीन बार के विधायक रहे मेरे ख्याल से।
तीन बार से विधायक रहे। सैकड़ों लोगों की हत्या कम्युनिस्ट ने अपने साथी की करवाई है। इतिहास हमारे चाचा जानते हैं, हम जानते हैं। अपने लोग अपना लोग को गोली मार दिया फलना फंसाने के लिए। इतना दुर्भाग्यपूर्ण भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का करेक्टर हो गया, जिस कारण सातों सीट नील हो गया ना।
अच्छा एक चीज़ बताइए। जी।
नारा लगता था लाले लाल लाले लाल, हवा चलती थी Begusarai में तो वामपंथ के कार्यालय से पूछ के हवा चलती थी। आज घड़ी घंट बजा रहे।
ये बताइए कि ये मैंने यहाँ के अकादमिक जगत के लोगों से भी पूछा कि Begusarai में ये सीपीआई के उभार की पृष्ठभूमि क्या थी, वजह क्या थी?
हाँ, हम तो पहले कहा ना, मैं चंद्रशेखर बाबू का सम्मान करता हूँ, सूरज दा का सम्मान करता हूँ, रामचंद्र पासवान जी का सम्मान,
ये बार बार आप चंद्रशेखर सिंह का जिक्र सुनेंगे, बेगी Begusarai के सबसे कद्दावर वामपंथी नेता और जो पहली गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी महामाया सिन्हा के नेतृत्व में, उसमें अगर मेरी याददाश्त सही गवाही दे रही है तो चंद्रशेखर सिंह सिंचाई मंत्री थे।
राइट। और ये सब दधीची थे, Begusarai के धरोहर थे कॉमरेड सूरज। जिस दिन मरेन भैया, उनके घर पर खर नहीं था, खर नहीं था। कॉमरेड देवकी, आज भी उनका बेटा ड्राइवरी करता है। तो हम लोग के धरोहर थे, उनके व्यक्तित्व की पूजा आज भी जिला के लोग करते थे। वो अमीर और गरीब के बीच की खाई समाप्त करने की लड़ाई लड़ रहे थे, जाति की लड़ाई नहीं। लेकिन वो लोग जब चले गए तो ये लोग लालू जी का चक्की में झीक देने चले गए। ये लोग जात के लड़ाई में उतर गए। और जात की लड़ाई जिस दिन कम्युनिस्ट पार्टी अपने खून में समाहित किया, कम्युनिस्ट पार्टी का पतन हो गया।
आप 2005 में निर्दलीय चुनाव लड़ गए। 2000 में जब आपने धैर्य रखा, पार्टी के अनुशासित सिपाही बने रहे, तो पाँच बरस में क्या बदल गया?
हाँ, अब सही बात बात, अब सही बात बात, अब सही जगह भैया, भैया आप सही जगह पा गए ना।
नेताजी के मन का सवाल आ गया। हाँ,
पहले मैं अपना चरित्र निर्माण करूं तब दूसरे पर आरोप लगाऊं। इंसान वही है। मैं 2005 में चला गया टिकट मांगने,
इस बार नीतीश के पास गए कि बीजेपी के पास?
नहीं बीजेपी के पास।
हाँ,
झूठ क्यों बोलेंगे? पार्टी ने कहा तू इस लायक नहीं।
किसने कहा?
पार्टी ने कहा, पार्टी का आला कमान ने कहा,
अरे पार्टी के नेता होंगे। हाँ,
कहा तेघड़ा से चुनाव लड़िए।
हम्म,
अरुण जेटली जी कहे, नंदकिशोर जी कहे, सब लोगों से मिले, कहे आप
तेघड़ा Begusarai जिले की एक और विधानसभा है।
तेघड़ा हम कल कभी नहीं, जिस माँ की सेवा किया हूं मटिहानी, वहीं मजदूरी मांगने जाऊंगा।
हम्म,
चाची के घर नहीं जा सकते हैं, क्योंकि उस खेत में कभी हम गए ही नहीं। वहां के कार्यकर्ता हमको गाली देंगे, तू कहां से आ गया यार, सिर्फ विधायक बनना ही तेरी ड्यूटी है। मैं लौट गया। मतदाता में काफी आक्रोश थे। मतदाता ने कहा चुनाव लड़ेंगे। माँ गंगा के आंचल खोरमपुर में पच्चीसों हजार लोग बच्चे जुटे, कहा चुनाव लड़ेंगे, निर्दलीय लड़ेंगे। आपने अच्छा निर्णय लिया, किसी दल का सिंबल लेके नहीं आए। हमने उनके आदेश का सम्मान किया। भैया ये यदि चरित्रहीनता है तो मैं आपसे माफी चाहता हूं। मेरे आइडियोलॉजी में, मेरे विचारधारा में ये चरित्रहीन चरित्र बेचना नहीं है। मतदाता लोकतंत्र के श्रृंगार है, कोई नेता लोकतंत्र का श्रृंगार नहीं, कोई सिंबल लोकतंत्र का श्रृंगार नहीं, कोई जात धर्म लोकतंत्र का श्रृंगार नहीं, मतदाता लोकतंत्र के श्रृंगार है। और लोकतंत्र के रक्षक ने आदेश दिया कि बेटा इस लोकतंत्र को बचाने की आवश्यकता है, मटिहानी जल रहा है सुद्धर बाभन और रामो बामो कामों के चक्कर में। मैं आदेश का पालन किया, निर्दलीय लड़ गए। ऐतिहासिक आशीर्वाद मुझे मिला। पंद्रह साल के जो विधायक थे,
राजेंद्र राजन,
आपको पता है, उनको छब्बीस हजार वोट आया और हम सत्ताईस हजार से जीत के जनता हमको विधानसभा भेज दिया। उस बार हम चुनाव लड़े थे, जो बात है, फर्स्ट चुनाव था, अनारी थे, हम चुनाव लड़ रहे थे और जनता हमको पीछे धक्का दे के विधानसभा पहुंचाने के लिए पटना तक पहुंच गई थी।
हम्म।
जब रिजल्ट आ गए तो मैंने जनता से राय लिया, बोलिए आदेश दीजिए क्या करें। कहा लालू यादव तेरे को मुकुट दे दे, उस कुत्ते से नो समझौता जिसने बिहार के चमन को बेच दिया, जिसने बिहार के विकास को बेच दिया। एनडीए की सरकार बनाओ, रामविलास को बना दो, नीतीश को बना दो, सुशील मोदी को बना दो, मुझे कोई टेंशन नहीं।
अच्छा, वही जनता जो लालू यादव के लिए बोल रही थी, और जब 2015 में आप लालू यादव और नीतीश के गठबंधन के उम्मीदवार थे, तब क्या राय बदल गई थी जनता की या आपकी बदल गई थी लालू यादव के प्रति?
वही आ रहे हैं ना, आ रहे हैं ना। मैंने एनडीए का सम्मान किया। हमारा वोटर फिक्स है, पहले बोगो तब पार्टी, पहले पार्टी ना, हमरा खून में पार्टी के जीन ना, हमरा खून में विकास के जीन, हमरा खून में सेवा के जीन। तो मेरे मतदाता पर आप आरोप गठित नहीं कर सकते। मटिहानी विधानसभा में जब से ये बेटा आया कोई जहर नहीं है, कोई जात के जहर नहीं चलेगा, कोई धर्म के जहर नहीं चलेगा, कोई पार्टी के जहर नहीं चलेगा। मटिहानी की जनता अपने मान सम्मान की लड़ाई लड़ता है। बात को जब
पटना में बैठे लोग कहते हैं कि Bogo Singh के इन्हीं तेवरों की वजह से मुख्यमंत्री और JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष Nitish Kumar सहज नहीं रहते हैं, कि वो बार-बार मंच पे मीडिया में कह देते हैं कि नहीं पार्टी वार्टी सब बाद में ये वो, तो बोले इनको कैसे आगे बढ़ाएं। समर्थकों को लगता है कि विधायक जी को मंत्री पद क्यों नहीं मिल रहा, और पार्टी वाले कहते हैं कि विधायक जी काबू में नहीं आते हैं।
हम काबू में वो नहीं करेंगे। जो बात है, हमारे मतदाता के कफन को सिस्टम बेचेगा, उस सिस्टम से हम दो दो हाथ करबे करेंगे। नो समझौता, कोई समझौता नहीं करेंगे।
नाराजगी है सिस्टम से आपकी?
भयानक, उसको ठीक करेंगे, उसको ठीक होना होगा। भ्रष्टाचार हम जड़ मूल से खत्म नहीं कर सकते हैं भैया, लेकिन मेरा प्रयास तो होना चाहिए ना।
मेरा प्रयास पॉजिटिव होना चाहिए ना। मुझे मतदाता ने चूड़ी पहना के नहीं रखा है, मतदाता ने बेटा बना के रखा है।
चूड़ी पहनने में क्या समस्या है? महिलाएं हमारे घरों की चूड़ियां पहनती हैं।
नहीं, माँ के लिए
आपने कहा माँ दुर्गा का श्रृंगार है, वो भी चूड़ी पहनती हैं।
चूड़ी का सेंस ये है, माँ बहन चूड़ी पहनती है, वो श्रृंगार के रूप में पहनती है, और एक चूड़ी होती है जिसको लोग कायर के हाथ में पहनाने का काम।
जी। हम्म। नहीं नहीं, वो मुहावरा गड़बड़ है विधायक जी, है ना, चूड़ी कमजोरी का प्रतीक नहीं है। चलिए ये बताइए कि आप निर्दलीय थे, फिर Nitish Kumar के पाले में कैसे?
इसके लिए भी आपसे माफी मांग लेते हैं।
हाँ, नहीं नहीं, मेरा ये कहना है कि चूड़ी या किसी भी किस्म का आभूषण या श्रृंगार कमजोरी का प्रतीक नहीं है। हमारे समाज में बहुत सारे मुहावरे हैं जो गलत चले आ रहे हैं।
तो ज्ञानहीनता में सॉरी, नहीं जो सच है सर,
अरे नहीं नहीं, आप ये जो मुझे लगा कि दुरुस्त है वहां टोकना चाहिए। ये बताइए कि Nitish Kumar के पाले में, अच्छा, तो Nitish Kumar के पाले में कैसे चले गए?
आप कलम के सिपाही हैं इसलिए सॉरी। चलिए,
आप तो निर्दलीय जीते थे। बीजेपी में आप पहले प्रयास कर रहे थे, बीजेपी वालों ने नहीं कहा कि बोगो तुम तो हमारे अपने हो, आ जाओ?
नो नो नो, जब हम चुनाव जीत के गए ना तो ऑल पार्टी ने मुझे ऑफर दिया।
जी। अच्छा।
ऑल पार्टी, झूठ क्यों बोलेंगे। मैंने सब तमाम पार्टी को कहा, भाई मैं पाँच साल निर्दलीय कमिटमेंट करके आया हूँ, मैं कमिटमेंट नहीं तोड़ सकता हूँ, क्योंकि रामविलास जी धरती के बेटा है, धरती के लाल हैं, दुनिया के नेता वो हैं, जात के कोख में पैदा ली हैं, जात के राजनीति करते हैं।
हम्म।
रामविलास जी जो खाते हैं वो पासवान जी नहीं खा पाते हैं, लेकिन दुर्भाग्य है इस लोकतंत्र का कि लोग जात के नाम पर एक टांग पर खड़ा होने का प्रयास करते हैं। रामविलास जी ने कहा, सत्ता की चाबी तो मेरे जेब में है, मैं गंगा में फेंक दूंगा। उन्होंने फेंक दिया। बिहार में राष्ट्रपति शासन लगा, बूटा सिंह ने खूंटा गाड़ दिया, हम रास्ते से लौट, क्या कर। छह महीना के बाद चुनाव हो गए, हम निर्दलीय आ गए। एनडीए ने कहा नहीं, बोगो के अगेंस्ट, मटिहानी जनता के अगेंस्ट हम अब उम्मीदवार नहीं देंगे। क्योंकि बोगो ने जनता के आदेश का सम्मान किया और एनडीए के गोद में बैठा। तो 2005 में भैया एनडीए ने उम्मीदवार नहीं दिया, जो बात है।
उम्मीदवार भी नहीं दिया और आपको सिंबल भी नहीं दिया।
नहीं, हम सिंबल मांगे ही नहीं सर, तो हम क्यों दोष दे सर, हम सिंबल मांगने ही नहीं गए। मैंने कहा हमको निर्दलीय चुनाव लड़ना है, एनडीए ने सपोर्ट कर दिया, जो बात है। आए थे, मंच सजी थी लाखों में, Begusarai विधानसभा में नीतीश जी आए थे। जनता ने उनसे पूछा था, जो Begusarai में तो आप कह रहे हैं फलना को जीताओ, बगल में मटियानी है उसमें आप नहीं बोल रहे हैं। उन्होंने कहा जो नरेंद्र कुमार और बोगो जी हमसे सिंबल नहीं लिए, एनडीए का उन्होंने समर्थन किया, हम एनडीए मटियानी से उम्मीदवार नहीं दिए हैं, आप लोग उन्हीं को समर्थन कीजिए। मैं चुनाव जीत के फिर चला गया, एनडीए के गोद में ही चला गया।
तो फिर पार्टी क्यों ज्वाइन कर लिया आपने?
2010 आ गए, हम लोग बीजेपी की राजनीति में जाने के प्लानिंग में थे, चूंकि आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी की मैंने ईमान से सेवा की थी। नीतीश जी का आदेश हो गया, आदरणीय अध्यक्ष विजय बाबू फोन किया कि नीतीश जी मिलना चाहते हैं। हम और मेरा एक मित्र बचौल था, बिस्फी विधायक, दोनों उनके आदेश का पालन किया, जनता का भी कमिटमेंट पूरा कर दिया पाँच साल। सिंबॉलिक हम आए।
एक और दोस्त है, शायद आप उनका जिक्र भूल गए, Anant Singh.
क्या?
लोगों ने कहा कि ये जो JDU का इन्होंने पटका धारण किया तो उसके पीछे आपके मित्र Anant Singh की भी भूमिका थी।
नो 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 नो,
मित्र हैं आपके?
<clears throat> मित्र हैं, सदा रहेंगे, विचारधारा अलग है, मिलन नहीं है।
क्यों अलग हो गई? आपने समझाया नहीं उनको? जिन तर्कों के तहत आप JDU में हैं वो क्यों नहीं है?
देखिए, वो हमसे बड़े हैं उम्र में, तो लोगों को लगता है जो छोटे बच्चा को बुझने नहीं आता है। हम पहले सृष्टि में आए हैं तो हम नाना बन के आए, काका बन के आए हैं, तो हम लोग का समझाना व्यर्थ हो गया, जो बात है।
Nitish Kumar के समर्थक कहते हैं कि Anant Singh पर गंभीर इल्ज़ाम और गंभीर धाराओं में मुकदमे, और जब ये सब सख्ती हुई तो उन्हें पार्टी छोड़नी पड़ी। Anant Singh की छवि बाहुबली की है और लोग कहते हैं कि अपराध जगत में भी उनका बहुत दखल है।
हम सहमत हैं। उन्होंने अपने आप को संभलने का मौका नहीं दिया। मतदाता ने, Mokama के महान मतदाता को मैं दिल से प्रणाम करता हूँ, मतदाता ने उन्हें एक इंसान का सर्टिफिकेट दिया, एक ट्रैक दिया, बेटा इस रास्ते पर चले जा। लेकिन वो अपने आप को संभाल नहीं पाए, संभाल नहीं पाए। सत्य।
आपके यहाँ पे कई विरोधी जो हैं, आलोचक हैं, वो ये कहते हैं कि ऑन कैमरा तो Bogo Singh Anant Singh की आलोचना करते हैं, लेकिन अंदर खाने दोनों के व्यापारिक हित बहुत जुड़े हुए हैं, दोनों ने गंगा के दोनों पाट संभाल।
देखिए, मेरे खून में ना एक परसेंट मिलावट नहीं, एक परसेंट नहीं। जिस दिन मिलावट हो जाए ना, माँ दुर्गा से कहते मुझे ले चलो, मैं पापी बन के इस धरती पर नहीं जी सकता। मेरे व्यक्तिगत कोई रिश्ते नहीं, कोई रिश्ते नहीं और ना ही रिश्ते होंगे।
अच्छा, आपने अपने करियर की शुरुआत, अपनी पॉलिटिक्स की ट्रेनिंग की शुरुआत एआईएसएफ से की थी, सीपीआई का छात्र संगठन। एक और सीपीआई के इसी छात्र संगठन एआईएसएफ से आपके Begusarai ज़िले से नेता निकले हैं कन्हैया कुमार। मटिहानी में प्रचार कर रहे हैं, कह रहे हैं कि अब लोग जो जबरई का राज है उससे मुक्त हों, जनता का शासन हो।
देखिए, उस लफ्फू चर्चा हमसे मत कीजिए, वो लफ्फू है, लफ्फू, दिल्ली का लफ्फू, दिल्ली का लफ्फू। वो Begusarai के अस्मिता, Begusarai के संस्कार, Begusarai की संस्कृति को जबान पर बोलने के लिए सीखा है। जबान से बोलता है, नेता की तरह बोलता है, लेकिन उसके खून में नहीं है, एक परसेंट भी खून में नहीं है। सत्य कड़वी होती है। मैं विधानसभा में कहा था लालू के बेटा को ये बंदर है, और नीतीश जी को कहा था आपका आदेश सर आंखों पर है, लेकिन आपने बंदर के हाथ में स्वास्थ्य विभाग दे दिया, स्वास्थ्य विभाग को चौपट कर दिया ये बंदर। तो उस लफ्फू की क्या चर्चा? हमको एक बात भैया बताइए, भैया एक बात हमको आप बता दीजिए ना, मेरा भी सवाल है तो जवाब दे दीजिए।
तेजस्वी लफ्फू है। हाँ जी, हाँ हाँ बिल्कुल पूछिए विधायक जी।
वेद कहता है दुख के आंसू पोंछने चाहिए, सुख के आंसू नहीं। आप किसी बेटी की शादी में ना भी जाएंगे ना तो आपको माफी मिल जाएगी फोन पर भी। और किसी की बेटा की लाश गिर जाए, आप ना जाएंगे तो आपके आंख से आंसू गिरता रहेगा और अफसोस होता रहेगा आज हम नहीं जा पाए। कोरोना आया ना, भयानक दहशत में था ना समाज। पूछना हूं उस बंदर से, कोरोना
किससे? आपने तेजस्वी को भी कह दिया और कन्हैया को भी कह दिया, तो ये थोड़ा स्पेसिफाई करिए फिलहाल किसकी बात कर रहे हैं।
ने आपने ने आपने आप आ, आपने उस लफ्फू से पूछना जिसको आपने नेता घोषित किया है, पूरे दुनिया का नेता घोषित किया है।
अच्छा, लफ्फू से पूछिए। अरे Begusarai की जनता ने अभी लाखों में वोट दिया।
नहीं, पूरे दुनिया का नेता आपने भैया, पूरे दुनिया का आपने नेता घोषित किया है, पूरे दुनिया बाहर लफ्फू। कोरोना में किस बिल में वो बैठा था?
हम्म।
एक दिन धरती माता को प्रणाम करने नहीं आया। एक दिन जिस मतदाता ने उसको प्यार दिया उससे दर्शन करने नहीं आया।
हम्म।
एक नंबर। दूसरा नंबर, लोकतंत्र का श्रृंगार सत्ता विपक्ष दोनों है। सत्ता हाथी है, विपक्ष उसका पिलेमान और गजारा है। कन्हैया तो गजारा है ना, गिरिराज सिंह के पिट्ठी पर चढ़ के प्रत्येक दिन उसको गजारा मारना चाहिए। पौने दो साल लगभग हो गए चुनाव का, एक दिन आया गिरिराज दा को गजारा चलाने के लिए। वो आया, एंजॉय किया, मौज मस्ती किया। वो चाहता था कि Begusarai में हम हिंदू मुस्लिम राइट करा दें, एकदम सौ परसेंट।
अच्छा।
वो चाहता था जब Begusarai में सुंदर बाभन करा दे, यही राजनीति की मंशा लेके वो आया था। लेकिन Begusarai की महान मतदाता ने उसको गर्दनिया पासपोर्ट देने का कार्य किया। मटियानी में तो न्योता देते हैं। आप हिंदू की दिशा दशा को तो जानते ही हैं। सात आदमी की जरूरत है, चार कंधा लगता है हिंदू में, चार कंधा, दो अग्गा और दो पीछा। और एगो बेटों की जरूरत होता है उतरी पहनने के लिए, एगो लौआ की जरूरत होता है, एगो ब्राह्मण की जरूरत होता है। सात आदमी चाहिए। स्वागत है, कोई माई का लाल पैदा लिया है तो उसको न्योता देते हैं स्टार प्रचारक का, जो Rajendra Singh के जीता के मटिहानी भेज से विधानसभा पहुंचा देगा तो उसी दिन राजनीति से संन्यास ले लूंगा।
Rajendra Singh यहाँ से कैंडिडेट हैं लेफ्ट के और महागठबंधन के उसी तरफ।
जमानत नहीं बच सकता, जमानत नहीं बच सकता।
अच्छा।
ये बोगो कहता है मटिहानी की जनता की भावना की आवाज बनके नहीं भूला है। सुद्दर बाबन और रामो बामो कामों का खूनी संघर्ष नहीं भूला है, नहीं भूला है। एक एक पंचायत में भैया पचास पचास यूथ की हत्या हुई है। आज पैदा लिया और मटियानी हम न्योता देते हैं, स्वागत करते हैं, आजा मटियानी की धरती पर।
आपने सांसदी के चुनाव का जिक्र किया, अंदर खाने कई लोगों ने कहा कि सांसदी के लिए तो भोला बाबू के बाद Bogo Singh की दावेदारी थी और अरमान भी था, इरादे भी थे, फिर कहाँ अटक गई बात?
ना अरमान है, ना दावेदारी है, ना सपने है।
एक बार हम खेती करते हैं, खेती लॉस का सौदा हो, दोबारा वो खेती हम करें तो मेरे बच्चे भूखे मर जाएंगे, खेत नीलाम हो जाएंगे। मैं एक बार लोकसभा का चुनाव निर्दलीय लड़ा था। मतदाता, महान मतदाता Begusarai ने कहा, बेटा तुम इस लायक नहीं आओ।
हम्म।
मैं उसी समय कान पकड़ा कि जीवन में लोकसभा चुनाव नहीं, पार्टी का आदेश होगा तो नो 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 नो, और ना कभी करें, कभी नहीं, जीवन में नहीं।
पार्टी के सामने दावेदारी तो की होगी।
वेद को समझता हूं, भगवान कृष्ण ने अर्जुन से कहा, हे अर्जुन, सिर्फ सिर्फ तुम कर्म हो, फल में
आप भगवत गीता का जिक्र कर रहे हैं, वेद में सदैव ईश्वरों का, कृष्ण वगैरह का जिक्र नहीं है, भगवान कृष्ण का जिक्र वेद में नहीं है,
वही मतलब वही गीता मतलब जो हमारे हिंदू का ग्रंथ है। और जी
क्योंकि वो बड़ी व्यापक परंपरा है ना। तो वेद में इंद्र हैं, वरुण हैं, गायत्री हैं, ये सारे देवी देवता हैं, पुराणों में आते हैं कृष्ण।
अच्छा गीता में तो हम देखते हैं कभी काल टीवी में, तो भगवान कृष्ण अर्जुन को समझा रहे थे, अर्जुन सिर्फ तुम कर्म हो, फल हमें, तुम दूध हो, घी हमें।
जी जी जी। हम्म।
तो आदर्श को जीवन में उतार लिए। हमने किसी किताब किसी दीवार पर नहीं देखा जो धर्म ही कर्म है, पूजा ही कर्म है। नहीं, कर्म ही पूजा है, कर्म ही धर्म है। उसको सौ प्रतिशत खून में बिठा लिया है, सौ प्रतिशत, निन्यानवे एक जगह भी नहीं बचा।
हम्म।
उसी राह चलते हैं, किसी से कुछ नहीं मांगना है, सिर्फ माँ से कहते हैं, हे माता,
Nitish Kumar से अपने क्षेत्र के लिए कुछ नहीं मांगते हैं? आपका एक बयान वायरल हुआ था सैनिटाइजर और सबको लेके।
क्षेत्र के विकास के लिए क्यों नहीं मांगो, क्षेत्र के विकास के लिए क्यों ना मांगो?
हम्म।
आप तो ऐसा सवाल कर दिए, क्योंकि वो बिहार के,
विरोधी कह रहे हैं कि सड़क सड़क के मुद्दे पर चुनाव लड़ रहे हैं Nitish Kumar, मटिहानी में आप अंदर खाने की सड़कें देखिए।
आप क्यों नहीं गए?
मैं तो घूमा हूँ, हाँ, सब तरह की मिली, अच्छी सड़कें भी बुरी सड़कें भी।
आप घूमे हैं ना? तो भैया हाँ, मेरे मतदाता, मेरे विपक्ष के नेता दोनों हैं ना मटियानी में।
हम्म।
मेरे मतदाता भी हैं, मेरे विपक्ष के भी मतदाता होंगे शायद दो चार परसेंट, और महान प्रत्याशी भी होंगे।
हम्म।
मेरे ही रोड पर,
हम्म।
मेरे ही विकास पर, एनडीए के विकास पर खड़ा होते हैं और कहते हैं विकास नहीं हुआ।
हम्म। हम्म।
तो आपने कभी पूछा उनको कि तू तो पीसीसी ढलाई पर विकास नहीं होने की बात कर रहा है, तेरा जमीर मर गया क्या?
हम्म।
नहीं पूछा आपने, नहीं आपने नहीं पूछा ना, क्योंकि नो
नहीं नहीं, मैं सब कैंडिडेट्स पूछता हूँ। आपने The Lallantop के इंटरव्यू नहीं देखे हैं इसलिए आप ये सवाल पूछ रहे हैं। आप देखिएगा।
आप, आप लोग हम बोलते हैं, आप लोग बोलते हैं, क्योंकि आप बाबू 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 आप लोग बोलते हैं, ठीक है ना, आप सॉरी वापस लेते हैं
जी हाँ, सारी मीडिया सब धान बाईस बसेरी नहीं तुलेगा ना विधायक जी। जी। हम्म। अच्छा।
नब्बे। दादा सवाल किए तो दो मिनट, आप किसी पंचायत में चले जाइए, नब्बे परसेंट सड़क डन नहीं मिलेंगे तो आप जो सजा दोगे वो मेरे लिए सजा कम हो।
हाँ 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 बिल्कुल बोलिए, आप ही को सुनने आए हैं। जी। हम्म। हम्म।
नब्बे प्रतिशत। Nitish Kumar मतदाता का गोर का पकुआ छोड़ा दिया,
हम्म।
घर के चौकट तक ढलाई और पेवर ब्लॉक लगा दिया। हाँ, दस परसेंट आप मेरे भी गांव आए होंगे, ये केसावा पंचायत है, तो आपको थोड़ी जगह टूटी फूटी सड़क मिली होगी ना, लगभग एक किलोमीटर।
हम्म।
उसके बाद इस पंचायत में एक किलोमीटर ये और लगभग तीन किलोमीटर एक सिसवा गांव है, वो दो सड़क मेरे पंचायत में डैमेज है और ऑल वर्क डन। आप जरा उनसे पूछिएगा, वो काका से, वो भैया से, विपक्ष का बड़का बड़का कुर्ता पहन का, कभी मौसी गोदी में, कभी नानी गोदी, कभी काकी गोदी, जरा पूछिएगा।
उन लोगों से पूछते हैं।
नहीं दादा जरा पूछिएगा, एक सवाल और पूछ लीजिएगा, पूछिएगा।
हाँ जी जी बताइए। हाँ अच्छा जी, उन लोगों से जब मैंने यही चीज़ पूछी तो और भी जो अगर की अगल बगल की भी विधानसभा है वहाँ के भी कैंडिडेट से बात हुई तो बोले हम तो सांप्रदायिकता के जहर से बचाने के लिए और संविधान बचाने के लिए मैदान में है।
ए यार, जब विकास नहीं है जी, सही बात है, वही ठेकेदार है ना, साठ बरस इस देश में राज किए, वही ठेकेदार है ना संविधान बचाने के लिए सोना का थाली में खाने वाले और सोना से का चम्मच से खाने वाले। राहुल बाबा इस देश के ठेकेदार हैं, सोनिया मैडम इस देश के ठेकेदार हैं, मौनी बाबा इस देश के ठेकेदार हैं, वही हैं। चाय बेचने वाला का बेटा प्रधानमंत्री हुआ तो उनको देह में दर्द हो रहा है ना, दर्द। पूछिएगा विपक्ष एक सवाल, जे जब बिजली से कैंसर होता है, टीबी होता है, दम्मा होता है, बिजली विकास का पैमाना नहीं है, तो बिजली कटा लो, रामो बामो कामो, एगो लालटेन टांग दो, एगो डिबिया तान दो, एगो मान लो मोमबत्ती जला के रहिए भारतीय संस्कार में।
जी,
Nitish Kumar ऐसा बेटा इस धरती पर पैदा लिया, चाहे सामो चले जाइए, चाहे बछवाड़ा विधानसभा का चमथा दीरा चले जाइए, चाहे साहेबपुर कमाल विधानसभा का बिशनपुर मसुन्ना दीरा चले जाइए, झोपड़ी तक Nitish Kumar ने बिजली पहुंचा दिया। बीस घंटा, बाईस घंटा, अठारह घंटा।
ये नेताजी ने जिन इलाकों का जिक्र किया, Begusarai ज़िले को अगर आप नक्शे में देखेंगे, गंगा के दियारे में फैला है, तो ये सब अलग-अलग विधानसभाओं के बिल्कुल फार एंड हैं, चाहे वो साहेबपुर कमाल विधानसभा हो, चाहे बछवाड़ा विधानसभा हो, उनका जिक्र किया। जी।
आप जानिए, पहले बिजली किसके घर में आता था? तोंद वाला घर में, टोपी वाला घर में। तोंद और टोपी बुझिए रहे हैं कैपिटलिस्ट के घर में, जमींदार साहब के घर। बोगो ने कहा बकरी और बाघ जोर पानी पिलाएंगे, खून लाल तो जात कहाँ, धर्म कहाँ, जोर बैठना पड़ेगा। तो लेल तोंद वाला टोपी वाला लगता है बाप रे बाप, हमर तो इज्जते बोगो खत्म कर दिलकै। तो ऐसे मटिहानी विधानसभा में बड़का बड़का कुर्ता पैजामा वाला आपको मिलेंगे, कहेंगे जो बोगवा तो नाश क्या दिलकै, जो आ सबको जोर घाट के छोड़ दिलकै, हमारा इज्जत खत्म हो गई। वही काम Nitish Kumar. अभी मेरा घर है, हम पैसा वाला है, ठीक है ना, मेरे घर में दो ही घंटा बिजली सही बिजली थी, और हमारा घर के पीछे हम पचास गो झोपड़ी रहे, एक छत्ता मकान रहे, गरीब लोग थे, उस घर में बिजली नहीं, वो घर में बिजली चल जाएगी तो हम वो दोनों तो बराबर हो गए, हमारा मन कैसे रहा। इस दूरी को बोगो ने मिटा दिया, इस दूरी को Nitish Kumar ने मिटा दिया। आज केकरो बोलना कि कोई झोपड़ी में बिजली जाए से रोक देता। इसी को कहते हैं विकास, इसी को कहते हैं समतामूलक समाज को राष्ट्र की धारा में जोड़ने का विकास।
अच्छा, आप बार बार Nitish Kumar का जिक्र कर रहे हैं। Nitish Kumar के विरोधी जिसे एक कई मुद्दों में से एक मुद्दा जिस पर उनको घेरने की कोशिश करते हैं वो है मुजफ्फरपुर का शेल्टर होम कांड जो हुआ, बच्चियों का किस तरीके से उत्पीड़न हो रहा था। उस विभाग की उस समय मंत्री थी मंजू वर्मा जी, जो आप ही के ज़िले में और आप ही के पार्टी के सिंबल से मैदान में है। उस पूरे केस पर और इस तरह की राजनीति पर आपकी क्या टिप्पणी है? आप तो बहुत खुलकर बात करते हैं।
देखिए, हाँ, मैंने उस केस में ना एफआईआर पढ़ा, ना सुपरविजन पढ़ा। बिहार सरकार की एजेंसी जांच रही थी, आमजन की आवाज़ बुलंद हुई, सीबीआई जांच हो, नीतीश जी सीबीआई जांच दी, वो फाइल सीबीआई के पास गई। जिन पर चार्ज बन रहे हैं वो तो जेल जा रहे हैं, चार्जशीटेड हो रहे हैं। कानून का सम्मान कीजिए, कानून पर विश्वास कीजिए। अभी भी लोकतंत्र का कानून व्यवस्था, न्यायपालिका जिसे हम कहते हैं, उस पर लोगों का आस्था है, वहाँ से न्याय मिलेगा।
आप कानून की बात का जिक्र कर रहे हैं, लेकिन विरोधी कहते हैं कि मटिहानी में Bogo Singh ही कानून है, धन बल और बाहुबल। उनका ये कहना है कि Bogo Singh से ये पूछा जाना चाहिए कि वो जो ये खुले हाथ से एक पैरेलल गवर्नमेंट चलाते हैं, संसाधन देते हैं लोगों को सरकार के बजाय खुद से, तो वो कहाँ से आता है इतना पैसा? उनका कहना है कि यहाँ पर कोई भी ठेका हो, कुछ भी हो, सब में Bogo Singh की रिट चलती है।
देखिए, Bogo Singh एक सेवक है, एक बेटा है। Bogo Singh के कुछ बिजनेस भी हैं, कुछ बिजनेस भी हैं, इस बात से हम इनकार नहीं करते। उस बिजनेस की जो कमाई है, उस बिजनेस से मैं जनता की सेवा करता हूँ। चूंकि उसके कारण है ना, मैं जिंदगी भर के लिए बेटा और भाई के लिए ही कमाऊं क्या? ठेका लिया हूं बेटा का, भाई का, जो तेरे लिए कमाऊं। मैं स्कूल जा रहा था, रास्ते में गिर पड़ा, समाज के किसी चाचा ने मुझे उठाया। मैं फील्ड में खेल रहा था, नाक से नेटा चल रहा था, समाज की कोई चाची ने मेरे नेटा को पोंछ दिया। तो इस शरीर पर समाज का जो कर्ज है वो किस दिन मैं उतारूंगा? इसलिए जीना मरना मतदाता के लिए।
आखिरी set of question Bogo Singh ji, Bihar में चुनाव है, जनादेश की सबको प्रतीक्षा है और कई नेताओं ने अपने आप को मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित किया है, नेताओं ने, उनके गठबंधन ने, पार्टी ने। चूँकि आप लंबे समय से मटिहानी की और पटना की राजनीति में सक्रिय हैं, पंद्रह बरस तो हो गए बतौर विधायक, और उसके पहले भी चूँकि आपने खुद ही कहा कि मैं टिकट के लिए बाकी सबके लिए मिलता रहा, तो मैं उन लोगों के साथ आपके क्या व्यक्तिगत अनुभव रहे हैं, मेल मुलाकात हुई, क्या बात हुई, उस पर जानना चाहूँगा।
जी।
और इस सूची में पहला नाम है तेजस्वी यादव का, वो महागठबंधन के सीएम कैंडिडेट हैं।
देखिए,
मिले हैं कभी आप?
नो, ये आदत मेरी नहीं है।
उनके पिताजी लालू यादव से मिले तब भी नहीं मिले?
ना मिल, हम छुदुर बुदुर नहीं करते, छुदुर बुदुर मेरे संस्कार में नहीं है।
अच्छा। हम्म।
हम किसी मंत्री के यहाँ भी नहीं जाते, किसी के यहाँ नहीं।
अच्छा।
सुई चापलूस करने का संस्कार माँ बाप ने दिया है। हम पंद्रह साल में शायद पंद्रह बार सीएम साहब के यहाँ गए हों जी, काम से गए, इससे सिवा हमको आते नहीं है किसी का चमचे करना, किसी के कप का चम्मच बन जाना, ये हमारी आदत नहीं है।
हम्म।
माँ बाप और मटियानी की जनता ये संस्कार नहीं दिया है, जो बात है। और मैं भारतीय संस्कृति को बेचूंगा नहीं, राजनीति में रहूं ना रहूं कोई टेंशन नहीं।
ये तेजस्वी यादव जो रैलियों में कहते घूम रहे हैं
देखिए, सपना देखना कोई बुरी बात है क्या?
नौकरी देंगे और सब चीज़ें,
सपना देखना चाहिए, लेकिन तेजस्वी के नसीब में मुख्यमंत्री नहीं है, नसीब में नहीं है। नसीब उस दिन उनके अच्छे होंगे। क्योंकि कर, लोग कहते हैं जो कर्म करने से भाग फल भी बदलते हैं। वो जिस दिन तय कर ले जनता की अदालत में खड़ा होके, जो खून की सौगंध खाए, राष्ट्र की सौगंध खाए, जो मेरे खानदान से कोई बच्चा लोकसभा, विधानसभा, विधान परिषद, विधान सभा नहीं जाएगा जब तक वो पांच साल जनता के बीच में दरी नहीं बिछाएगा। वो कसम खा ले जो मैं यादव का बेटा नहीं हूं, मेरे खून में यादव है, दुसाद है, चमार है, बावन है, ब्राह्मण है, मैं भारत का बेटा हूं, धरती का बेटा हूं। उस दिन बिहार की जनता विश्वास करेगी, विचार करेगी। अभी तो पैदा भी अच्छा से नहीं हुआ है, दूध के दांत भी नहीं टूटे हैं, उससे गलती हो गई। होटवार जेल में जो चक्की चला रहे हैं लालू यादव है ना, लालू यादव गोईठा ठोकने वाले को जो मुख्यमंत्री बनाए थे, अब वो बिहार नहीं है, इतने बुर्बक बिहार नहीं है जितने बुर्बक आप समझते हैं नेता लोग।
उनके समर्थक यही कहते हैं कि उच्च जातियों की ये तकलीफ रही कि गोईठा ठोकने वाली मुख्यमंत्री बन गई, और वो कहते हैं कि देखिए ये जिस तरीके से हमारे लिए अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, उसी को दूर करने के लिए लालू जी सामाजिक न्याय लाए, ये समर्थक कहते हैं।
क्या वे करेंगे? यादव समाज में कोई पढ़ी लिखी महिला तो थी नहीं, इसीलिए उनको मुख्यमंत्री बना दिए। लालू जी अपने खानदान से निकले हैं क्या? पुराना योद्धा अब्दुल बारिक सिद्दीकी घड़ी घंट बजाने के लिए रखा और कल पैदा लिया बेटा, दो लाइन बोलने ज्ञान नहीं, उसको डिप्टी सीएम बना दिया। ये यादव का बिहार है कि बाभन के बिहार है? इस समता मूलक समाज का बिहार है, बारह करोड़ जनता की बिहार है। इस बात इससे उनको मानना पड़ेगा इस बात को। मुगालते मुंह नहीं रहे हैं। यादव में पढ़े लिखे यादव नहीं है, नंद किशोर जी यादव नहीं है, विकास गरीब है। भूपेंद्र यादव यादव नहीं है, विकास गरीब चल रहा है। विजेंद्र यादव यादव नहीं है। ये जो लंपट यादव है, जिनको चेतना नहीं है, विकास से कोई मतलब नहीं है, वो लालू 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 कर रहे हैं। खेल खत्म हो गया। बिजली के लिए होटवार जेल में चक्की चला रहे हैं, रोड के लिए, पानी के लिए, राशन के लिए, लूट के लिए, मेवा खाए ला अपने तो चलाइए रहे हैं। वही रास्ता आप सबको खड़ा कर दिए, सबको खड़ा है, सब जाएगा जेल। और इस देश को जो कमजोर करने का सिस्टम अपने खून में लाएगा, आर्थिक अपराध से बढ़ के धरती पर कोई अपराध नहीं होता है। सब लोग जेल जाएंगे, इस बात को जानिए। और एनडीए की सरकार बनेगी। बिहार की जनता ने मन बना लिया है, चौकीदार बन के अपने चौखट पर बैठल है। एनडीए की सरकार बनेगी, मुख्यमंत्री Nitish Kumar बनेंगे।
एक और नेता हैं बिहार के युवा नेता, जो ये तो कहते हैं कि एनडीए की सरकार बनेगी, पर कहते हैं कि Nitish Kumar मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे, नीतीश के खिलाफ हैं, भाजपा के साथ हैं। बयानों में चिराग पासवान।
देखिए, दुर्भाग्य, दुर्भाग्य, वो भी सोने के थरिया में खाता है, सोने के चम्मच से खाता है, और वो भी सही है, बहु परिवार एक पार्टी है, उसको इस देश के महान लोकतंत्र से कोई मतलब नहीं, इस देश के महान संस्कृति से कोई मतलब नहीं है।
चिराग से मिले कभी आप?
नो, क्यों मिलेंगे, क्यों मिलेंगे, नहीं क्यों मिलेंगे भैया?
नहीं, नहीं, कई, कई दफा ऐसा होता है ना, अरे विधायक जी सवाल तो सुन लीजिए। कई दफा ऐसा होता है कि जब आप पटना में जाते हैं, दिल्ली में जाते हैं, अलग अलग पॉलिटिकल सर्कल्स में व्हेन यू मूव अराउंड आप मिलते हैं लोगों से, तब विपक्षी पार्टियों के भी नेताओं से मुलाकात होती होगी। नहीं होती है?
नहीं, क्या जरूरी है हमको?
नहीं, किसी से नहीं मिलते हैं।
नहीं, चरित्र ही नहीं है।
हाँ,
चरित्रवान व्यक्ति से मिलने का प्रयास करता हूं।
विपक्ष में कोई लगता है आपको चरित्रवान?
विपक्षी पार्टियों में कोई लगता है मिलने जाए?
आपको दिखाई पड़ता है क्या?
मेरी टिप्पणी का सवाल नहीं, सवाल के जवाब में सवाल नहीं।
आप चिराग,
जी।
अभी मैंने कहा था ना आपको, जस्ट जो रामचंद्र जी चले गए, आंचल में बैठल था, पचास साल से कार्यकर्ता दरी ढो रहा था,
जी। हाँ। हाँ, तो प्रिंस राज आ गए। हम्म। हम्म।
प्रिंस राज चला गया लोकसभा। इसलिए उससे क्या मिलेंगे जिसका कोई करेक्टर समाज के प्रति नहीं है, राष्ट्र के प्रति नहीं है। वो नौटंकी है, वोट कटवा है।
हम्म।
मोदी जी के नाम लेके चाहता है कि जमानत बच जाए बिहार में।
अच्छा, पप्पू यादव के बारे में क्या सोचते हैं?
नहीं, नो कमेंट्स, नो कमेंट्स, नो नो, घड़ियालू आंसू बहाने वाले लोगों पर नो कमेंट।
क्यों? आप तो सब पे इतना खुल के बात कर रहे हैं।
पप्पू यादव को आप नहीं जानते हैं, यही Begusarai की धरती ठंडा किया था कि Begusarai,
क्या प्रकरण था, जरा विस्तार से बताइए।
वो तो लालू के गोद में ही बैठा था ना,
हाँ।
उसका कोई करेक्टर है क्या?
हम्म।
कत्ते पार्टी बदला आप नहीं जानते हैं,
हम्म।
उस पर नो कमेंट।
अच्छा,
जो सवाल है चुनाव के समय क्यों राजनीति करते हो, पांचों साल करो,
उनके भी समर्थक यही कहते हैं, चाहे कोविड हो चाहे बाढ़ हो, हमेशा एक्टिव रहे।
साल भर।
हम्म।
जब चुनाव के मौसम की हवा चली, सब नेता अंगा पेन सिला के पटना में दुकान लगा लिया, और जब बिगुल बजा तो सब नेता दर्जी के यहाँ जाके वो कपड़ा से पैजामा कुर्ता सिला के रोड पर।
हम्म। हम्म।
ऐसे नेता से हम नफरत करते हैं।
अच्छा, उपेंद्र कुशवाहा जी।
वही हाल होगा चिराग का, जो हाल उपेंद्र का हुआ।
हम्म।
वो तो जाति की राजनीति करता है ना, वो तो समाज में जाति का जहर घोलने का प्रयास कर रहा है।
हम्म।
वैसे नेता को इस देश को आवश्यक नहीं है जो जाति की राजनीति करता हो, जाति का जहर फैलाता हो। डगरा बैगन है, शायद हमको लगता है बिहार विधानसभा में जमानत नहीं बचेगा उसका एक भी उम्मीदवार का शायद।
चलिए, आप सुन रहे थे Bogo Singh को। विधायक जी की पूरी बातचीत, टिप्पणियों के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। The Lallantop की चुनावी यात्रा अनवरत चलती रहेगी नेताओं तक, और नेता जिस जनता की कसम खाते हैं, जिससे ताकत पाते हैं और कम से कम प्रकट में जिसकी सेवा की शपथ लेते हैं, उस शपथ का, उस संकल्प का मुआयना ज़मीन पर जाकर हम करते रहेंगे। शुक्रिया।